क्या आप भी चाहते हैं आपके पार्टनार के सामने आपकी शर्मंदिगी ना हो बैट पर तो मेरे साथ जुड़े रहें इस वीडियो को पूरा देखेगा हेलो एवरिवान अससानाम वालेकुम कैसे आप सब उमीद करतु खेरियत से होंगे कि करिया आपको बताने वाले हैं अपने अपने सेक्स टाइमिग को कैसे इन्क्रिज कर सकते हैं कैसे डीशरली बढ़ा सकते हैं बस यह दो काम आप करो आपका sex timing naturally increase होने वाला है तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए इस वीडियो के अंग तक इस वीडियो के अंग तक देखना आपका ही फाइदा होने वाला है बहुत सारे इसे male partner है जो जल्दी discharge हो जाते है मुझे कही सारे messages आया है मेरे बाईयों का की ऐसा ऐसा जल्दी discharge हो जाता है हमें कुछ इसका उपाय बता लिए तो ये वीडियो खास करके उन लोगों के लिए है जो शादी शुदा है जो अपने जिंदिगी में खुश नहीं हो पा रहे है तो इनके लिए ये वीडियो है इस वीडियो में बहुत important information मिलने जा रहा है foreplay और outplay की बात नहीं करूंगी मैं जो major stroke की बात करूंगी insertion की उस time को कैसी increase किया जाए आज मैं आपको जो tips पताने वाली हूँ वो 100% work करेगा और आप किसी sexology से मिल सकते हैं consult कर सकते हैं इसके बारे में आप पूछ सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप लोग भी जॉइन कर लीजे हमारे साथ tips number one आप नुपडाउन कर लीजे कीगल exercise कीगल exercise बहुत affected होता है आपकी pelvic floor muscle को tone करता है कीगल exercise बहुत powerful होता है और औरतों में एक फाइदा होता है कि जब औरते बच्चा पैदा करती है वो आसान हो जाता है बच्चा पैदा करना और आपको जल्दी discharge होने से रूपता है number two stop and squeeze technique अगर आप ये regular ways पे करते हैं तो आपको बहुत फाइदा होने वाला है आपके discharge होने का chances कम होगा ये दोनों exercise आपको बहुत help करता है आपकी timing को बढ़ाने के लिए आपको discharge होने से रूपने के लिए ये naturally आपकी sex timing को increase करता है अगर आप two minutes के अंदर discharge हो जाते हैं तो ये technique जो है मैंने अभी बताया है आपको ये आपको help करेगा आपको अपने diet पे दियान देना चाहिए आपको बाहर का खाना ज्यादा नहीं खाना चाहिए और ये फूर्ड नहीं खाना चाहिए आपको alcohol आप आगर लेते हैं तो वो भी बंद करना पड़ेगा आपको और आप घर का खाना खाइए nutritious खाना खाइए अच्छा खाना खाइए और अगर आपका वजन भी ज्यादा है तो उसको भी आप थोड़ा कम कर लीजे तो diet पे दियान देना बहुत ज़रूरी है अच्छा खाना बहुत ज़रूरी है आपके लिए आपकी sex timing को increase करने के लिए की health को अच्छा रखने के लिए आपका heart health बहुत ज़रूरी है heart health को अच्छा रखिए आप sex अच्छा कर पाएंगे और आप diet पे amino acid वाला food एड़ करें नमबर वन fish नमबर टू almond नमबर थ्री watermelon नमबर फोर dark chocolate यह सब आप अपने डाइट पे ज़रूर एड़ करें और एक important वाद मैं आपको बता देती हूँ कीगल exercise और stop and squeeze exercise पर आप दियान दे यह बहुत effective होता है अपके timing को increase करने के लिए और friends कीगल exercise पर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे comment section में जरूरू बताइएगा and stop and squeeze technique को आपको कैसे करना है मैं अभी बता देती हूँ जब भी आप sexual intercourse कर रहे होते हैं जब भी आपको ऐसा लगे कि जब आप कर रहे होते तो आपको लग रहा है कि आप discharge होने वाले हैं तो आप क्या करना है पैंस को बहार निकाल देना है वेजाइना से और पैंस का जो कैप होता है उस cap को ऐसे दीरे से squeeze करना है आपको थोड़ा सा ज्यादा आपको pressure देना है वहाँ पे 15 to 20 second के लिए आप जब ऐसा करेंगे तो आपका discharge वही पे रुख जाएगा अगर आप इसको 2 से 3 महिना करेंगे तो आपका discharge का problem कम हो जाएगा फ्रेंट्स जब भी आप अपने partner के साथ intimate होते हैं तोड़ा सा gap देके करें for play बगेरा करें फिर उसको continue करो उसे भी timing बहुत increase होती है फ्रेंट्स मैं आप लोगे साथ जो भी information share करती हूँ यहाँ पर ही some up नहीं होता है बहुत सारे चीज़े होती है जो आप एक बार doctor से consult करेंगे तो आपकी doctor आपको सला देंगे अगर आपको यह सब परिशानी की सामना करना पर रहा है अगर हमारा video helpful लगे तो हमारे साथ जूर जाए हमें support कहने के लिए हमारे channel को subscribe कर दीजिए तो फिर मिलते हैं अगले एक नए video के साथ अलाफ़ीज टेक एर